जम्मू संभाग की अगर बात करें तो शदीद गर्मी वहां पर पड़ रही है, तापमान 42 से 44 डिग्री तक पहुंच रहा है। तो वहीं अगर कश्मीर घाटी की बात की जाए, जो धरती पर जन्नत माना जाता है, गर्मियों के सीजन में देश भर से, विश्व भर से सैलानी खास तौर पर गर्मी में ठंड का एहसास के लिए घाटी का रुख करते हैं। वहां पर भी तापमान 30-31 डिग्री से ऊपर चल रहा है, जो कि कहीं ना कहीं एक बड़ी चिंता का विषय भी है। तो जम्मू-कश्मीर में गर्मी का कहर लगातार जारी है। जम्मू का रुख कर लेते हैं, राजन वैद वहां से जुड़े हुए हैं, कश्मीर घाटी से रईस मागरे हमारे सहयोगी जुड़े हैं। सबसे पहले राजन, किस तरह से जम्मू में गर्मी पड़ रही है, क्योंकि इससे पहले जब हम आपसे जुड़े थे लगभग दो हफ्ता पहले, तब भी तापमान 40 डिग्री 42 डिग्री के आसपास था, और अगर आज के तापमान की बात की जाए तो क्या कुछ पेशनगोई मौसम विभाग की तरफ से की गई और मौजूदा समय में क्या हालात हैं?
देखिए जासमीन, अभी भी कुछ राहत जो है जम्मू के लोगों को नहीं मिली है।
हम्म
आज जो टेम्परेचर है वो 44 डिग्री पहुंच चुका है और दिन में ये 45 डिग्री को टच कर सकता है, जिससे कि आप देख सकते हैं कि जो जम्मू में आम जनजीवन है वो अस्त व्यस्त हो गया है। यानी कि जो लू है, लू के थपेड़ों से अब लोगों को ये अंदेशा है कि वो बीमार हो सकते हैं और इसलिए जो ठंडे पेय हैं उसको पी के ही अपने आप को बचाने की कोशिश में है।
हम्म
ऐसे में एडवाइजरी भी जो है, हेल्थ एडवाइजरी भी इशू की गई है कि आप जो है मैक्सिमम फ्लूइड्स जो है वो पीजिए, आप पानी पीजिए खुल के, खासकर जो बच्चे और बूढ़े हैं उनके लिए एडवाइजरी इशू की गई है हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से कि खास ध्यान रखना है।
हम्म
आने वाले जो 10 दिन हैं ये काफ़ी घातक जो हैं वो हो सकते हैं, क्योंकि जो टेम्परेचर है वो इससे भी ज़्यादा जो है वो जा सकता है। कुछ राहत जो है वो गर्मी से मिलती हुई दिखाई नहीं देती है। इसको देखते हुए ही जो हेल्थ एडवाइजरी इशू की गई है। और दूसरी जो हेल्थ एडवाइजरी है वो इशू की गई है फायर एंड इमरजेंसी विभाग की तरफ से।
हम्म
उनका कहना है कि कहीं हीट वेव के चलते कहीं आग लगने का खदशा भी होता है, क्योंकि इस वक्त जो लोग एसी लगाते हैं या बाकी जो उपकरण लगाते हैं उस पर भी खासा लोड आता है और उसके चलते भी कई जगह से आगजनी की जो घटनाएं हैं वो सामने आ रही हैं। जंगल के इलाकों में जो चीड़ के पेड़ होते हैं वो जल्दी आग पकड़ लेते हैं, जिसकी वजह से खदशा होता है कि जो लोग जंगलों में इस वक्त पहाड़ी इलाकों में जाते हैं उनके लिए भी एडवाइजरी जो है इशू की गई है।
हम्म हम्म
तो आप देख सकते हैं कि जो गर्मी की वजह से जो विभिन्न सेक्टर हैं उन पे इसका इम्पैक्ट आया है।
हम्म
स्कूलों में अभी छुट्टियां घोषित नहीं की गई हैं जासमीन, जिसके चलते छोटे बच्चे बच्चों के लिए खास ये एडवाइजरी है कि वो खूब पानी पिएं और अपने आप को जो है वो ठंडा रखें, क्योंकि ये लू जो है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल राजन, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जहां आम जनता परेशान हो रही है तो वहां वन संपदा को भी नुकसान हो रहा है, इस पर भी आपसे बातचीत करेंगे, लेकिन एक बार कश्मीर का रुख कर लेते हैं। रईस हमारे सहयोगी वहां से जुड़े हुए हैं। रईस, कश्मीर में अमूमन अब से पहले तक इस तरह का तापमान रिकॉर्ड नहीं किया जाता था। ये बड़ा क्लाइमेट चेंज है, ये ग्लोबल वार्मिंग का ही असर है कि कश्मीर जहां पर हमेशा एक तरह से ठंडी वादियां मानी जाती थी, गर्मियों में लोग कश्मीर का रुख करते थे क्योंकि गर्मी से उन्हें राहत चाहिए होती थी, लेकिन कश्मीर घाटी में भी कमोबेश वही स्थिति है, अगर कुछ ऊपरी इलाकों को छोड़ दिया जाए, लेकिन शहरी इलाकों में हालात क्या बने हुए हैं इस वक्त?
बिल्कुल सही है कि यहाँ पे भी गर्मी की लहर जो है वो महसूस की जा रही है।
हम्म हम्म
और पिछले कुछ दिनों की अगर हम बात करें, पिछले एक हफ्ते की बात करें तो शदीद जो गर्मी की लहर है वो यहाँ पे भी शिद्दत उसमें जो है वो पाई जा रही है, महसूस की जा रही है। जो बाहर की जो विश्व भर से यहाँ पे पर्यटक आते हैं वो इसीलिए आते हैं क्योंकि हमने देखा है कि बाहर के राज्यों में ज़्यादा गर्मी होती है तो वो कश्मीर का रुख करते हैं।
हम्म
लेकिन यहाँ अगर हम श्रीनगर की बात करें तो यहाँ पे भी बत्तीस दशमलव लगभग सात डिग्री के सेल्सियस के आसपास जो है वो तापमान पहुँच गया है, दर्जे हरारत पहुँच गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे भी काफ़ी जो है वो गर्मी जो है वो महसूस की जा रही है।
हम्म
ऐसे में जो तिब्बी माहिरीन है उनका भी कहना है कि जो एडवाइजरीज हेल्थ डिपार्टमेंट ने निकाली है उन पर अमल करें। और साफ आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि हम इस वक्त मौजूद है डल झील के किनारे पे। सुबह का टाइम है, लगभग दस बजे का अभी टाइम है, अभी भी यहाँ पे जो है वो अच्छी खासी गर्मी जो है वो महसूस की जा रही है।
हम्म
और जो टूरिस्ट है वो सुबह जो है इसी तरह बोट्स में निकल के सैर पे निकलते हैं ताकि जो ये गर्मी है इससे वो बच सके। और टूरिस्टों से जितनी भी हमारी बात हुई तो उनका यही मानना था कि जो जब वो मई में यहाँ पे आते थे तो इस इतनी गर्मी नहीं होती थी। और बता दें कि कल काजीगुंड में तैंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो रिकॉर्ड किया गया, जो कि अब तक का सेकंड हाईएस्ट टेम्परेचर है अगर हम मई की बात करें तो।
हम्म हम्म
इससे पहले इकतीस मई उन्नीस सौ इक्यासी में इस तरह का जो है तैंतीस दशमलव छः डिग्री तापमान जो है वो रिकॉर्ड किया गया था, जो कि हाईएस्ट है। लेकिन उसके बाद सेकंड हाईएस्ट कल यहाँ पे जो है वो देखने को मिला काजीगुंड में। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ना सिर्फ काजीगुंड में बल्कि कोकरनाग और भद्रवाह जो है वहाँ पे भी इसी तरह के जो टेम्परेचर है, जो दर्जे हरारत है वो पाया जा रहा है। और ऐसे में अगर हम महकमे मौसमियात की माने तो उनका यही कहना है कि आने वाले कुछ दिनों में गर्मी गर्मी की जो लहर है वो इसी तरह जारी रहेगी और कोई बड़ी मौसम में तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। तो ऐसे में जो लोग हैं उनके लिए भी हेल्थ एडवाइजरी जारी की गई है, जैसे अभी हमारे सहयोगी बता रहे थे कि ऐसे में जो बुजुर्ग और बच्चों को कहा गया है कि वो ज़्यादा घर पे ही रहे और ज़्यादा पानी का सेवन करें, जूस का सेवन करें, जिससे पा, जो पानी की जो मिकदार है बॉडी में वो बना रहे।
हम्म
और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो फॉरेस्ट फायर्स ऐसे में ज़्यादा होते हैं और अक्सर हम देखते हैं कि शॉर्ट सर्किट्स होते हैं क्योंकि लोड ज़्यादा बढ़ जाता है, एसी हम ऑन रखते हैं, बाकी चीज़ें जो है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है वो ऑन रहते हैं और ऐसे में ज़्यादा जो है जो शॉर्ट सर्किट के चांसेस।
हम्म हम्म बिल्कुल रईस रईस आपसे आपसे मैं इसका जवाब लूंगी कि क्या सयाहों की आमद पर भी इस मौसम का कुछ असर पड़ रहा है, इसका जवाब मैं आपसे लूंगी। लेकिन राजन, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे मैंने पहले कहा कि लोगों के जीवन पर तो असर पड़ ही रहा है, ये गर्मी लोगों को परेशान कर रही है, उनकी दिनचर्या प्रभावित हो रही है, लेकिन जो फॉरेस्ट फायर की घटनाएं हैं वो बढ़ गई हैं, उसको लेकर किस तरह से एडवाइजरीज या जो मौसम विभाग है या फिर जो अमला है जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है वो कदम उठा रहा है?
फायर एंड इमरजेंसी विभाग है, उन्होंने चुकाने वाले आंकड़े जो हैं वो सामने लाए हैं।
हम्म
पिछले एक साल में 600 से ज़्यादा घटनाएं जो हैं वो आगजनी की केवल जम्मू संभाग में हुई हैं और उसके साथ साथ पिछले एक दो महीने में भी जो इसमें है इजाफा देखने में आया है।
हम्म
ये साफ संकेत है कि जो जो हीट वेव जब आती है, जब गर्मियों का मौसम आता है तो आगजनी की जो घटनाएं हैं वो बढ़ जाती हैं। इसको देखते हुए एडवाइजरी पहले से ही इशू कर दी गई है और लोगों को ये कहा गया है कि जब आप कहीं पिकनिक मनाने जाते हैं तो अमूमन क्या करते हैं लोग, जंगल में इस वक्त खाना बनाने की कोशिश करते हैं, वहीं पे आग जलाते हैं और वहाँ पे आग बुझाते नहीं हैं, यानी कि उससे कि उससे भी जंगलों में, कई जंगलों में जो है वो इस वक्त आग लगी हुई है पहाड़ी इलाकों में।
हम्म हम्म
और उसके साथ साथ उनका ये कहना है कि कई ऐसी जो, जो फ्लेमेबल चीज़ें हैं जिनको जल्दी आग लग, लग सकती है, वो जो सूरज की जो सन की सीधी रेस है उससे जो है वो दूर रखें। और इस तरह की कई एडवाइजेज जो हैं वो बच्चों के लिए भी हैं कि बच्चे जो है कई दफ़ा जो गैस पे जो है गैस गैस को ऑन कर देते हैं, पीछे से बंद करना चाहिए, नीचे से गैस को।
हम्म
तो छोटी छोटी एडवाइजरीज जो है वो फायर एंड इमरजेंसी विभाग की तरफ से इशू की गई है और वहीं हेल्थ एडवाइजरी भी इशू की गई है।
हम्म हम्म
और लोगों से आह्वान भी किया गया है यदि बहुत ज़्यादा अहम ना हो तो दोपहर के वक्त जो है वो घर से बाहर ना निकले, क्योंकि अगर लू लग जाएगी वो फैटल हो सकती है।
हम्म ठीक है।
यहाँ की जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी भी ये राय है कि जो दोपहर के वक्त सीधा जो लू के कॉन्टैक्ट में आने से कई बीमारियां जो हैं वो हो सकती हैं।
हम्म हम्म
और हालांकि अभी स्कूल में छुट्टियां नहीं पड़ी, लेकिन आ, आ, ये उम्मीद है कि जून के शुरुआत में ही जो छुट्टियां हैं स्कूलों में पड़ेंगी, तब जो लोग हैं यहाँ जो पहाड़ी इलाके हैं जम्मू के आसपास, पटनी टॉप का इलाका है, भदरवाह में जय वैली है, वहाँ जाने जाते हैं।
हम्म
लेकिन ऐसे में फिलहाल अगले हफ्ते तक कोई भी राहत जो है, कोई बरसात का कोई इम्कान नहीं है, जिससे लोगों को एहतियात करने के लिए अभी कहा गया है।
हम्म हम्म हम्म
जी जासमीन।
बिल्कुल बिल्कुल राजन। रईस, आपसे बहुत छोटा सा सवाल कि किस तरह से सैयाह यहाँ पर पहुंच रहे हैं और उनका क्या रिएक्शन है और क्या उनकी आमद पर इस मौसम का कोई असर देखा जा रहा है जो बढ़ती हुई गर्मी है?
जी हाँ बिल्कुल, जिस तरह से हमने पहले भी कहा कि जब भी बाहर गर्मी ज़्यादा बढ़ जाती है तो ऐसे में सयाह जो है वो कश्मीर का रुख करते हैं।
हम्म हम्म
और कल भी हमारी डायरेक्टर टूरिज्म से बात हुई तो उनका कहना था कि जनवरी से अब तक मई तक जो है फॉरेन टूरिस्ट अराइवल्स में काफ़ी इजाफा हुआ है। लगभग चौबीस हज़ार के आसपास जो है वो फॉरेन टूरिस्ट यहाँ पे आए हैं। और अगर डोमेस्टिक टूरिस्टों की बात करें तो वो भी बड़ी तादाद में यहाँ का रुख कर रहे हैं। कुछ टूरिस्ट हमारे साथ हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे।
ठीक है ठीक है।
जी, आपका नाम?
या नामेश गुजर।
जी, जिस तरह से यहाँ पे हीट वेव है, किस तरह इसको महसूस कर रहे हैं?
यहाँ पे इस बार हीट मुझे लग रही है। वैसे हम महाराष्ट्र से आते हैं, वहाँ पे इससे भी ज़्यादा हीट है, बट यहाँ पे भी मुझे गर्म महसूस हो रहा है।
क्या इससे कोई असर पड़ेगा टूरिस्टों की आमद पे?
हाँ, हम ठंडी जगह के लिए आना चाहते हैं, बट ऐसा ही वेदर रहा तो फिर कैसा होगा।
हम्म हम्म बिल्कुल।
जी हाँ, जिस तरह से आपने देखा तो इनका भी यही मानना है कि ये यहाँ पे ठंड के लिए आते हैं और मौसम ठंडा हो तभी ये यहाँ पे आते हैं, लेकिन अगर ऐसे में यहाँ पे भी दर्जे हरारत जो है वो बढ़ जाता है या तापमान वैसे ही रह जाता है जैसे बाहर राज्यों में है, तो फिर यकीनन एक असर पड़ेगा टूरिस्टों की आमद पे। लेकिन जिस तरह से हम यहाँ पे देख पा रहे हैं जो हिल स्टेशन है, चाहे वो पहलगाम हो, गुलमर्ग हो, सोनमर्ग हो, तो वहाँ पे फुली जो होटल्स है वो जैम पैक है, वो फुल पैक है और वहाँ पर जो है वो अभी कमरे नहीं मिल रहे हैं, पूरी तरह से भरे हुए हैं होटल।
हम्म ठीक है।
तो ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि टूरिस्टों की।
हालांकि थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कंसर्न है रईस की लोग ठंड के लिए यहाँ पर रुख कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से तापमान बढ़ रहा है वो लोगों के लिए कंसर्न का विषय जरूर है।